Earth Education Centre में आपका स्वागत है। RRB NTPC एग्जाम के 7 जनवरी के सेकंड शिफ्ट में हुए एग्जाम के क्वेश्चन आ चुका है, उसका हम पूर्ण एनालिसिस करेंगे। चलिए, एक सवाल आया था कि भारत माला प्रोजेक्ट किससे संबंधित है? इसका आंसर होगा रोड एंड हाईवे से संबंधित है भारत माला प्रोजेक्ट। एक पॉलिटी से सवाल आया था, राज्यसभा के प्रथम सभापति कौन थे? तो राज्यसभा के सभापति वही होते हैं जो इंडिया के वाइस प्रेसिडेंट होते हैं, यानी उपराष्ट्रपति होते हैं। तो उस समय थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। इसका सही आंसर हो जाएगा। एक सवाल पूछा था, हरियाणा में न्यू न्यूक्लियर प्लांट, नई न्यूक्लियर प्लांट की स्थापना की गई है, उसका क्या नाम था? तो उसका हो जाएगा जी एच ए भी पी। एक सवाल प्रेसिडेंट से आ रहा है, नेपाल के प्रेसिडेंट कौन है? तो विद्या देवी भंडारी हैं नेपाल के राष्ट्रपति। एक सवाल ज्योग्राफी से पूछ लिया गया था, भूगोल के पिता किसे कहा जाता है? तेरोस्थनीज को कहा जाता है, भूगोल के जनक, भूगोल के पिता कहा जाता है। एक सवाल करंट अफेयर से था, 2018 के करंट अफेयर से था, निशानेबाजी में 2018 में किसने स्वर्ण पदक जीता था शूटिंग में 25 मीटर राइफल में? तो इसका आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि जो भी एग्जाम देकर आए हैं। एक सवाल पूछा था व्हाट इज यूआरएल, पहले पूछा था यूआरएल का फुल फॉर्म एग्जाम में, लेकिन अब पूछा है व्हाट इज यूआरएल, यूआरएल क्या है? तो ऑप्शन के अनुसार इसमें ऑप्शन शेयर नहीं किया गया है। एक सवाल कंप्यूटर से और था, लिनक्स, यूनिक्स, मैक ओएस और ग्राफिक्स, इसमें से ओड को चुनना था। तो लिनक्स, यूनिक्स और मैक ओएस ये सब क्या है? ये सब ऑपरेटिंग सिस्टम है, जबकि ग्राफिक्स अलग हो जाएगा। एक सवाल पूछा था, फर्स्ट रेलवे यूनिवर्सिटी कहाँ खोला गया है? भारत में पहला रेलवे यूनिवर्सिटी कहाँ खोला गया है? तो बड़ोदरा गुजरात में खोला गया है अभी रेलवे यूनिवर्सिटी। एक सवाल साइंस से ही था, आर्गन, हीलियम, नियोन, सोडियम, इसमें से पिक ओड को अलग करना था। तो ये सभी क्या है? आर्गन, हीलियम, नियोन, ये सब अक्रिय गैस हैं, नोबेल गैस हैं, लेकिन सोडियम क्या है? अलग है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा डी। एक सवाल योजना से, आप लोग योजना भी, योजना पढ़ के जरूर जाइएगा। भारतीय स्वास्थ्य ग्रामीण योजना की शुरू कब हुआ था? तो 2005 में इसकी शुरुआत की गई थी। अब इसमें मंथ दिया था या नहीं वो हम नहीं कर सकते।
एक पूछा था क्वार्टज कौन सी रोक है, क्वार्टज कौन सी रोक है, तो इसका आंसर इस तरह से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। एक बायोलॉजी से सवाल पूछा था, बायोलॉजी से 2 से 3 सवाल आए हैं। जीवन की सबसे छोटी इकाई किसे कहते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा सेल, कोशिका। ये डायरेक्ट बायोलॉजी से जितने भी सवाल आ रहे हैं वो डायरेक्ट हमारे वीडियो से ही आ रहे हैं। घरेलू मक्खी, एक सवाल पूछ लिया था, साइंटिफिक नेम से भी पूछ रहा है, बरगद का, बनियान ट्री, तो साइंटिफिक नेम भी आप लोग कॉमन वर्ड का देख कर जाइएगा। पूछ लिया था घरेलू मक्खी का साइंटिफिक नेम क्या होता है। और एक कंप्यूटर से था, इनमें से कौन सा इनपुट आउटपुट डिवाइस है, तो इनपुट आउटपुट डिवाइस आप लोग देख लीजिएगा कि कौन सा इनपुट है और कौन सा आउटपुट है। और एक रीजनिंग समझिए या General Awareness, चीन का बीजिंग है तो ब्राजील का क्या होगा, तो ब्रासीलिया होगा, इसकी राजधानी दिया हुआ था। और एक सवाल पूछा था नवचार इंडेक्स 2019 में भारत की रैंक क्या थी, तो नवचार इंडेक्स में भारत की रैंकिंग थी बावन, फिफ्टी टू। एक सवाल सीधा पूछ लिया था, मोमेंटम संवेग बराबर क्या होगा, तो P is equal to M into V होता है। और एक सवाल था एशियन गेम 2018 में गोल्ड पदक किसने जीता था, तो ये पूरा सवाल नहीं भेजा गया था, इससे रिलेटेड कोई सवाल था। और एक सवाल था पॉलिटी से, भारत के अटॉर्नी जनरल करंट अफेयर है, नवंबर 2020 तक कौन थे, तो के के वेणुगोपाल। भारत के अटॉर्नी जनरल जो हैं महान्यायवादी, वो के के वेणुगोपाल नवंबर 2020 तक थे। एक पूछा था स्वीडन एकेडमी जो है किस फील्ड से रिलेटेड है, तो वह डिसाइड करता है नोबेल प्राइज किसे मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए, वो स्वीडन एकेडमी जो है नोबेल प्राइज से रिलेटेड हो जाएगा। और एक सवाल था हिस्ट्री से, अशोक द्वारा लिखा गया पहला स्तंभ शिलालेख किस भाषा में थी, तो इसका आंसर आप लोग जवाब कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। और एक सवाल था हिस्ट्री से ही, चंद्रगुप्त के दरबार में इनमें से कौन थे, तो अकॉर्डिंग टू ऑप्शन के अनुसार 4 ऑप्शन दिया होगा, उसमें से इनमें से कौन थे एक को चुनना था। और ये सवाल थोड़ा सा 2019 में बजट किसने पेश किया, तो यहाँ पर निर्मला सीतारमन ऑप्शन में भी नहीं था, उसका आंसर हो जाएगा पीयूष गोयल ने 2019 में बजट पेश किया था। याद रखिएगा आप लोग, इसका आंसर पीयूष गोयल होगा। संविधान के गठन के समय कितने अनुच्छेद थे, संविधान के गठन के समय 8 अनुच्छेद थे, अभी कितने हैं, 12 हैं।
पाकिस्तान, एक सवाल पूछ लिया था, पाकिस्तान के बॉर्डर से कौन सा भारत का राज्य लगता है? तो चार ऑप्शन दिए होंगे, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन के अनुसार इसका आंसर होगा। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। जितना हो सके इसको शेयर करें ताकि उनका लाभ वो भी उठा सके। और इसका पीडीएफ प्राप्त करने के लिए डिस्क्रिप्शन में हमारा Telegram का लिंक दिया हुआ है, वहां से जाकर आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। वहां और भी इम्पोर्टेंट पीडीएफ आपको मिल जाएगी। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए बस इतना ही। जय हिंद।